हेलो एवरीवन बैनेफिट ओफ नेचर चनल में आपका बहुत बहुत स्वागत हैं मैं पूजा आज मैं आपको एकी जीज़ से बहुत अच्छी ब्लैक हेड़ाई बताऊंगी और इसे इस्तिमाल करके आप अपने बालों को लंबे टाइम तक काला बना सकते हैं आज की डाइमे में जो समान इस्तिमाल करी वो बहुत ही लंग लास्टिंग कलर देता है तो सबसे पहले आपको लेनी है चाय पत्ती चाय पत्ती को आप अच्छे से भून लेजेगा और इसे बिलकुल ब्लैक करना है क्योंकि जितना ये ब्लैक होगी हमारे बालों में उतना ही ब्लैक कलर आएगा चाय पत्ती का कलर बहुत ही ज़्यादा लॉंग लास्टिंग आता है और जल्दी से नहीं उतरता है अब जब अच्छे से भून जाएगी तो आप इसमें डाल दीजीगा एक कप पानी इसे आपको अपने बालों के अकॉर्डिंग बनाना है तो मैं आपको मेडियम जो शॉल्डर तक के बाल होते हैं उनके लिए बतारी हूँ आपको तो इसके लिए मैंने दो चम्म चाय पत्ती ली है और उसे मैंने एक कप पानी डाल कर अच्छे से पकाना है यह इसे इतना पकाना है कि बहुत ही अच्छा एक गाड़ा सा सिरम बन जाए क्योंकि हम इसमें महंदी का पेस्ट बनाएंगे और यह बहुत ही अच्छा और अच्छे तरीके से पकना चाहिए क्योंकि जितना अच्छा पकाओगा भुनाओगा उतना ही अच्छा स्का कलर हैगा आप देख सकते हैं यह बिल्कुर तयार हो चुका है चाय पत्ती नीचे बैठ चुकी है इसकी पहशान ये है तो हमारा सिरम तयार है अब इसमें हम ले लेंगे हिना अगर आप हिना चाहे तो हिना ले सकते नहीं तो आप इसमें इंडिको कभी इस्तेमाल कर सकते हैं उसमें आपको ये सिरम डालना है और एक बहुत अच्छा सा पेस्ट बनाना है और ये पेस्ट इतना होना चाहिए कि आप इसे ब्रस की सायता से लगा लें क्योंकि ये बहुत ही अच्छे तरीकी से बालो को जोड़ो से काला बनाएगा और रादबर रखने के बाद आप देख को आगे बताऊंगी लेकिन आप देख सकते हैं इसे साथ से आठ घंटे रखने के बाद इसका कलर बिल्कुल ब्लैक हो चुका है और इसके बाद आप शैंपू बिल्कुल ना इस्तेमाल करें तब आप ब्रस की सायता से जहां जहां आपको सफेद बाल दिखाए दे रहें इ से पूरे बालों में लगा लीजेगा पूरे बालों को अच्छे से कवर करना है और उसके बाद नॉर्मल पाने से सिरको वाश करें कैसी लगी वीडियो जरूर बताए लाइक